दोस्तों, ये है वर्ल्ड का पहला Snapdragon प्रोसेसर वाला laptop. हमने अलग अलग टाइप के laptops try कर रखे हैं। यूजुअली जितने भी laptops आते हैं, या तो इंटेल के प्रोसेसर्स के साथ आते हैं, या फिर वो एएमडी के प्रोसेसर्स के साथ आते हैं। एंड इन सब की हमको आदत हो चुकी है। बट ये वर्ल्ड का पहला laptop है जो Snapdragon के प्रोसेसर के साथ आ रहा है। Snapdragon प्रोसेसर्स मोबाइल्स में बहुत ज्यादा फेमस है एंड ये बहुत नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस भी दे पाते हैं। मैं पर्सनली बताऊं, मैं इस laptop के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि Snapdragon को बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है प्रोसेसर्स बनाने का, और ऐसे प्रोसेसर जो बहुत ही ज्यादा एफिशिएंट है, जो बैटरी लाइफ बहुत नेक्स्ट लेवल देते हैं एंड ऑफ कोर्स भाई परफॉर्मेंस और सारी चीजों में काफी नेक्स्ट लेवल है। मैं थोड़ा सरप्राइज इसलिए भी था क्योंकि अभी जिन लोगों को आइडिया नहीं है, आई नाइन अल्ट्रा अभी तक का सबसे ज्यादा powerful laptop का प्रोसेसर है और उसको बेंचमार्क में बीट करना भाई अच्छी खासी बड़ी बात है। अब इसलिए हमारी एक्साइटमेंट थोड़ी जाग गई थी इस वाले laptop के साथ। और भी काफी सारी चीजें हैं। ये एक कोपायलट प्लस पीसी laptop है, साथ में इसमें को create, live caption, studio effects वाले फीचर्स भी हैं। डिस्प्ले भी काफी इंटरेस्टिंग है और सारी चीजें भाई हम आपको बताते हैं इस वाले वीडियो के अंदर। Let's go. सबसे पहले भाई Lenovo का योगा रखा हुआ है, हम भी योगा करते हैं। बैक साइड में काफी स्लिम एंड लाइट डब्बा है हमारा, उसको खोलते हैं एक बार। भाई पूरे कपड़े वपड़े पहन के एंट्री मारी भाई ने। भाई बिल्कुल मजाक नहीं, चार्जर भी काफी कॉम्पैक्ट सा है। ये एक 65 वॉट का चार्जर है। इसका फायदा ये है कि आप इससे अपना मोबाइल भी चार्ज कर सकते हो और मोबाइल के चार्जर से इस laptop को भी कर पाओगे। हाथ में पकड़ते ही laptop काफी ज्यादा स्लिम एंड लाइट लग रहा है। इसमें पीछे की तरफ आप नोटिस करोगे हल्का सा कर्व है, तो साइड से पकड़ने में ऐसा बहुत थिक नहीं लग रहा है। 12.9 mm की थिकनेस इसके अंदर ऐड कर रखी है। जितनी मोटी आपकी नोटबुक है ऑलमोस्ट उतना ही मोटा ये laptop है और उससे हल्का सा ही ज्यादा वेट भी होगा इसके अंदर। 1.3 केजी के अराउंड इसका वेट है एंड इसको आप काफी कंफर्टेबली दो उंगलियों से भी उठा सकते हो। और मेरे लिए काफी अच्छा टेस्ट होता है क्योंकि इससे आइडिया लग जाता है भाई laptop आप एक हाथ से कितने आराम से यूज कर पाओगे। फ्रंट में Lenovo की ब्रांडिंग रखी है और यहाँ पे ना कैमरे के लिए एक ऊपर से थोड़ा सा उठा हुआ है। उसके अलावा आप नोटिस करो काफी एक मिनिमल सा डिजाइन है। बैक साइड में भी वेंट्स हैं, ऊपर नीचे रबर की है ऐसे छोटी सी पैडिंग स्टैंड आप जो भी बोलना चाहो। दोनों तरफ पोर्ट्स हैं, लेफ्ट साइड में दो यूएसबी टाइप सी पोर्ट्स हैं, राइट साइड में यूएसबी टाइप सी, एक पावर बटन और कैमरा का ऑन ऑफ स्विच। कोई भी आपको फुल साइज पोर्ट नहीं मिलता। ये laptop इतना पतला है कि इसमें आप यूएसबी वाला नॉर्मल पोर्ट आप डाल ही नहीं सकते, एचडीएमआई वाला ईथरनेट वाला पोर्ट डालने की जगह ही नहीं है। ऑफ कोर्स आप अडेप्टर खरीद के लगा सकते हो, ऐसे ज्यादा बड़ा चैलेंज नहीं होता। दो तीन और भाई के टेस्ट रहते हैं। एक तो फ्लेक्स टेस्ट रहता है, पूरी ऑफकोर्स सॉलिड मेटल की बॉडी है तो इसलिए भाई फ्लेक्स बिल्कुल ही नहीं है। यहाँ पे भाई डिस्प्ले के पीछे भी एक वेंट लगा रखा है एंड फ्रंट में भी कीबोर्ड को भी पूरा जान लगा रहा हूँ, ज्यादा फ्लेक्स नहीं हो रहा है। इसमें पावर बटन बीच में दे रखा है तो ढूंढने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। डिस्प्ले में भी ज्यादा मूवमेंट नहीं है एंड हिंज भी मेरे को इसका सॉलिड लग रहा है। ऑफकोर्स Lenovo की योगा सीरीज का है तो इसमें पूरा 165 डिग्री तक जाता है। ऐसे पकड़ के हम थंबनेल भी ले सकते हैं। हमारा एक सिंपल टेस्ट रहता है, सिंगल फिंगर टेस्ट से खुल रहा है, ओ ओ आई खुल गया। देखो दोस्तों, सबसे पहली चीज जो आप नोटिस करोगे वो है इसका डिस्प्ले तो ऑफकोर्स करोगे ही, बट यहाँ पे Snapdragon का एक्स एलीट लिखा हुआ है।
भाई Snapdragon ने laptop का प्रोसेसर बना दिया भाई। आप सोच रहे हो कि इतना ज़्यादा एक्साइटिंग क्यों है, क्यों भाई Snapdragon तो प्रोसेसर बना रहा है laptop के लिए तो बना है। इसमें आपको एक मेजर फर्क बता दूं, जितने भी laptop के प्रोसेसर हैं, चाहे वो इंटेल के हों चाहे वो एएमडी के हों, ये सारे एक्स एट्टी सिक्स आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। जो Snapdragon के प्रोसेसर थे वो स्टार्ट हुए थे बहुत ही लो परफॉर्मेंस मोबाइल से, बट उसको धीरे धीरे इतना ज़्यादा पावरफुल कर दिया गया वो बड़ी डिवाइसेस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो अब इसमें एक मेजर डिफरेंस आता है, अब इनकी जर्नी अलग अलग है ना, तो इनके फायदे भी अलग अलग। जैसे Snapdragon के जितने भी प्रोसेसर्स हैं उन्होंने बहुत ज्यादा फोकस करा बैटरी एफिशिएंसी पे, बट जो एक्स एट्टी सिक्स आर्किटेक्चर वाले laptops हैं वो पहले ही बड़े बड़े जो पावर में डायरेक्टली रन होते थे उनके लिए बनाए गए थे, तो पावर एफिशिएंसी इतनी ज्यादा तगड़ी नहीं है अभी भी। और अब प्लस दोनों भाई आसपास आ गए, तो एक्स एट्टी सिक्स और ए आर एम के बीच में टक्कर हो रही है। ए आर एम भाई धीरे धीरे काफी टाइम से ग्रो होता आ रहा है एंड अब वो उस लेवल पे पहुंच गया जहां पे वो टक्कर दे सकता है। तो laptops के लिए एक रेवोल्यूशनरी टाइम है, हो सकता है पूरी laptop इंडस्ट्री चेंज होने वाली हो इस टाइप के laptop से। तो मैं पर्सनली काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। वैसे मैं एकदम ऑनेस्टली बताऊं, Snapdragon प्रोसेसर तगड़े हैं, मोबाइल में भी जी टी ए फाइव चला रखी है एंड वो भी एक Snapdragon प्रोसेसर पे चलाई। अब देखो ऑन पेपर ये दिखने में काफी ज्यादा तगड़ा लग रहा है भाई, मैथ्स में ज्यादा विश्वास नहीं रखता भाई, रियल लाइफ में गेम चेक करने पे प्रोसेसर परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस देख के बताने में मैं पर्सनली थोड़ा ज़्यादा विश्वास रखता हूँ, तो इसलिए हम अच्छे से चेक करके बताएंगे। इसके अंदर एक 14.5 इंचेस का डिस्प्ले, ऑलमोस्ट चारों तरफ बहुत ही पतले बेजल्स हैं। ये जो कैमरा वाला पार्ट है हल्का सा बस यहीं पे उठा है, उसके अलावा पूरे ग्लॉसी डिस्प्ले है, काफी शाइन ये मार रहा है। मेरे को पर्सनली इस टाइप का ग्लॉस डिस्प्ले थोड़ा ज्यादा पसंद आता है। थ्री के नाइनटी हर्ट्ज का ये पैनल है एंड पर्सनली मेरे को काफी ज्यादा शार्प लगा। Hundred percent S R G B, hundred percent P three colour camera है। इस प्राइस पे आराम से टॉप डिस्प्लेज में आएगा। जो ब्राइटनेस है वो हजार निट्स है, काफी सॉलिड है एंड ओवरऑल अगर आप मूवीज देख रहे हो बहुत शार्प, आपको अच्छी डिटेल मिलेगी। जो कलर्स हैं वो हल्के से ज्यादा बूस्टेड है डिस्प्ले के अंदर। खाली इस प्राइस पॉइंट में नहीं, इन जनरल भी ये one of the best laptop displays है जो हमने ट्राई कर रखा है। व्यूइंग एंगल्स भी भाई ऊपर नीचे राइट लेफ्ट चारों तरफ से अच्छे दिखते हैं। और ऑफकोर्स एक टच स्क्रीन laptop है, तो अगर समझ लो आपको फोटोशॉप इंस्टॉल करके उसके अंदर कुछ ड्रॉ करने का एकदम से मन कर जाए या फिर कुछ और चीज करनी हो क्विकली, तो वो सारी चीजें इस पे कर सकते हो। एंड इवन अगर आप इस laptop को आउटडोर्स भी यूज करते हो तब भी आपको कोई चैलेंज नहीं आएगा। भाई इसमें स्पीकर्स एक तो फ्रंट में भी यहाँ पे लगा रखे हैं, यहाँ पे भी हैं, यहाँ पे भी हैं, और उसके साथ साथ नीचे भी यहाँ पे दो स्पीकर्स और हैं, तो टोटल फोर स्पीकर्स हैं। एंड मैं एकदम ऑनेस्ट बताऊं, ये एक थिन एंड लाइट laptop वाली कैटेगरी का है, तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि भाई स्पीकर तगड़े बजेंगे, बट एक्चुअल क्वालिटी काफी क्लियर है। मैं बजा के दिखाता हूँ।
अगर आप मूवीज, टीवी शोज इस टाइप का कुछ भी देखने वाले हो, आपको गारंटीड मजा आएगा। अच्छे कलर्स मिलेंगे, ब्राइट है, वाइब्रेंट है, प्लस आवाज काफी अच्छी क्वालिटी की है। डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, प्लस चार माइक भी है इसके अंदर, तो अगर आप वीडियो कॉल्स भी कर रहे हो तो वो भी काफी सही रहेगा। कैमरा भी आपको टेन एटी पी मिलता है। ये ऐसी फुटेज दोस्तों आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। मैं डायरेक्टली laptop अपने हाथ में लेके रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इस पर। तो हम टेस्ट कर रहे थे सारी चीजें, एंड एक चीज है जो काफी सरप्राइजिंग लगी, इसके अंदर सेवेंटी वॉट आवर की बैटरी है। वैसे अगर आप इस प्राइस पॉइंट में नोटिस करो, इसी के अराउंड रहती है, किसी किसी में सेवेंटी फाइव भी आती है। एंड क्योंकि डिस्प्ले इतना ब्राइट है, एकदम पावरफुल प्रोसेसर लगा रखा, हम इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि भाई कुछ बहुत तगड़ी बैटरी लाइफ आएगी। देखो जब हम इसकी वेबसाइट के ऊपर गए थे, इस पे लिखा था बाईस घंटे आप इसके ऊपर लगातार मूवीज देख सकते हो। इसका मतलब पूरे दिन अगर आप इस पे मूवी देखते रहोगे तब भी इसकी बैटरी नहीं खत्म होगी। बट ऑफकोर्स हमने थोड़ी सी इंटेंस टेस्टिंग करी, हमने मल्टीपल ऐप्स चलाए, गेमिंग हमने करी थी, हमने प्रीमियर प्रो चलाया था, कुछ एडिटिंग सॉफ्टवेयर और भी चलाए थे, डाविंची रिजॉल्व भी हमने इसमें चला के देखा, एंड एच डी आर वीडियो सारी चीजें हमने रन करी। एंड ये हमारे हिसाब से डिसेंट हैवी टेस्टिंग है। कुछ लोग शायद इतना हैवी यूज करें, ज्यादातर लोग नहीं करेंगे। इस पूरी टेस्टिंग में laptop नौ घंटे चला था एंड ये हमारे हिसाब से एक विंडोज laptop के लिए बहुत तगड़ी बैटरी लाइफ है। एंड मेरे हिसाब से भाई अगर ये बाईस घंटे का क्लेम कर रहे हैं तो एक्यूरेट हो सकता है, क्योंकि हैवी में अगर नौ घंटे चल रहा है तो बाईस घंटे आपका मूवीज तो चलती रहेंगी, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। हम पूरी टेस्टिंग के अंदर आपने थोड़ी सी और भी चीजें नोटिस करी कि ज्यादा वार्म नहीं हो, क्योंकि गेम वेम चलाओ अगर आप laptop के ऊपर तो बैटरी इतनी तेजी से कम होती है। नौ घंटे इसलिए चला पा रहा है क्योंकि Snapdragon के प्रोसेसर्स ऑप्टिमाइज है बैटरी कम से कम यूज करने के लिए एंड काफी एफिशिएंटली रन करने के लिए, क्योंकि इतने सालों से भाई स्मार्टफोन्स में जो छोटी छोटी बैटरी होती है उसके हिसाब से ऑप्टिमाइज करना पड़ता है। एंड सेम चीज इसमें भी फील हुई। देखो इसके कुछ फीचर्स मैं आप लोगों को बता दूं। इसके अंदर D D R five X RAM है, थर्टी टू जीबी की eight four four eight megahertz की रैम लगा रखी है। बेसिकली डुअल चैनल रैम है, सोलह जीबी प्लस सोलह जीबी की दो स्टिक्स इसके अंदर लगा रखी है। उसके बाद एस एस डी है, P C I gen four एक टीबी की, वाईफाई सेवन है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री है। ओवरऑल बेसिकली कुछ ज्यादा चीजें इसके अंदर मिस नहीं करी। और एक चीज और जिसमें कोई मिस नहीं है वो है इसका सॉफ्टवेयर। इसके अंदर विंडोज इलेवन आता है। सुनने में थोड़ा सा अलग सा भी लगता है कि विंडोज इलेवन Snapdragon के प्रोसेसर के ऊपर कैसे आ रहा है। सारे अपडेट्स आपको लेटेस्ट मिलेंगे, ऐप सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। इसमें Snapdragon का एक्स एलीट, अगर पूरा नाम बताऊं तो X one E hyphen seventy eight hyphen hundred processor add कर रखा है। बारह कोर्स हैं, थ्री पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज वाला वेरिएंट है। अब अगर मैं बेंचमार्क्स की बात करूं तो इसमें सिंगल कोर का बेंचमार्क है जो टॉप प्रोसेसर है उससे काफी बेटर है, बट जो मल्टी कोर स्कोर है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट कम है। एंड एकदम ऑनेस्ट बताऊं, कोर्स बढ़ाए जा सकते हैं, बट सिंगल कोर का जो स्कोर होता है मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितने भी आप बेसिक टास्क करोगे वो सिंगल कोर से ही होते हैं। इवन ज्यादातर गेम्स भी कुछ ही कोर्स यूज करती हैं। एंड ऑफकोर्स एक A R M based processor है, तो इसीलिए Snapdragon के इवेंट में भी इसकी कंपैरिजन एप्पल का जो एम थ्री प्रोसेसर था उससे करेगी थी, जो काफी तगड़ा प्रोसेसर है। अगर आप पेपर पे देखो ये सारी चीजें काफी तगड़ी दिखेंगी, बट अभी इसमें कुछ चैलेंजेस भी हैं, और ये इसलिए क्योंकि Snapdragon ने अभी इसको बस लॉन्च करा है एंड ये हंड्रेड परसेंट ऑप्टिमाइज नहीं हुआ है एंड सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ये करा जा रहा है। मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें जब पहली बार हमने चलाया था तब इसमें जी टी ए फाइव नहीं चल रही थी। जब हमने कुछ दिन बाद चलाया तो एक सॉफ्टवेयर अपडेट आया था जिसके बाद जी टी ए फाइव चलने लगी। मैं नहीं बोलूँगा अभी भी एकदम स्मूथ सेटिंग पे चल रही है, बट क्योंकि इसका आर्किटेक्चर कंप्लीटली डिफरेंट है तो इसलिए जितनी भी एप्लीकेशंस है उनको भी भाई ए आर एम के लिए बनाना पड़ता है, तब जाके वो इस पे स्मूथली चलेंगी। तो अब जितनी भी एप्लीकेशंस हैं जो एक्स एट्टी सिक्स से ए आर एम पे पहुंचाई गई हैं, जैसे फोटोशॉप है, एडोब फ्रेस्को है, लाइटरूम, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, लुमिनार न्यू है, डाविंची रिजॉल्व, ये सारी एप्लीकेशंस मस्त चलती हैं। हमने फोटोशॉप इसके ऊपर चला, एकदम स्मूथ एक्सपीरियंस था, थोड़ी एडिटिंग वेडिटिंग करी, कहीं पे भी ज्यादा चैलेंज नहीं है। यानी जितनी भी एप्लीकेशंस हैं उन सबके साथ काफी सिमिलर है। जितनी भी चीजें विंडोज के साथ प्री इंस्टॉल्ड आती हैं वो सब एकदम स्मूथ चलती हैं। बट अगर आप ऐसी एप्लीकेशंस चला रहे हो जो पोर्ट नहीं हो रखी है, उसमें कुछ एप्लीकेशंस आपकी इंस्टॉल नहीं होंगी क्योंकि वो एरर दिखा देंगे आपको, क्योंकि ए आर एम प्रोसेसर है। एंड काफी सारी एप्लीकेशंस चलती हैं बट वो आप समझ सकते हो कि इसके अंदर एक एम्यूलेटर टाइप चलता है, उसके अंदर वो एप्लीकेशंस चलती हैं, तो अपनी हंड्रेड परसेंट परफॉर्मेंस पे वर्क नहीं करती। जैसे हमने काउंटर स्ट्राइक टू चलाई थी, उसमें आठ से दस एफ पी एस आ रहा था हमको, एंड ये एक कन्वर्टेड एप्लीकेशन है। जी टी फाइव हमको चलाने के लिए सेवन ट्वेंटी पी पे चलाना पड़ा था, तब हमको सिक्सटी एफ पी एस आ रहा था, उसमें थोड़े बहुत फ्रेम ड्रॉप्स आ रहे थे। बट ये इसलिए नहीं है क्योंकि ये laptop केपेबल नहीं है। ये जो एप्लीकेशन चलाता है, जैसे ब्लेंडर हमने चलाया था, ब्लेंडर एक काफी हैवी थ्री डी एनिमेशन वाला सॉफ्टवेयर है, ब्लेंडर इसमें मस्त चल रहा था। फोटोशॉप भी हमने चलाया था, फोटोशॉप भी बढ़िया चल रहा था, एंड ये दोनों हैवी एप्लीकेशन है। एंड काउंटर स्ट्राइक टू एक बहुत बेसिक गेम है, तो इसमें डेफिनेटली पोटेंशियल है, बट अभी वो हंड्रेड परसेंट यूज नहीं हो पा रहा है। एंड एकदम ऑनेस्ट बताऊं, ये सेंस भी बनाता है। इवन एप्पल का भी जो पहला एम वन आया था उसमें भी अपडेट होने में काफी सारी एप्लीकेशंस को एक एक साल लगे, एंड एक एक साल बाद उनके वेरिएंट आए थे। अभी जितनी एप्लीकेशंस वर्क करती हैं डायरेक्टली वो काफी बढ़िया वर्क कर रही हैं, एंड धीरे धीरे ऐप्स भी सपोर्ट करने लग जाएंगी। बट अभी अगर इस पे अगर आपको ऑटो कैड यूज करना है या फिर एपेक्स लेजेंड्स चलानी है तो वो चीजें अभी आप नहीं कर पाओगे। सॉफ्टवेयर अपडेट्स इसमें काफी सारे आ रहे हैं। वैसे हमने परफॉर्मेंस में काफी सारे टेस्ट करे इसके ऊपर, हमने मल्टीपल सॉफ्टवेयर ओपन करके देखे एंड स्विच करके देखा आपस में, कोई भी लैग नहीं आ रहा था। ब्राउजर में भी four K H D R videos play करी, मल्टीपल टैब्स में प्ले करने के बाद हल्का सा हमको फ्रेम ड्रॉप मिला। ब्लेंडर में भी भाई हमने एक टैंक का थ्री डी मॉडल इंपोर्ट करा एंड वो स्मूथली चल रहा था। डाविंची रिजॉल्व हमने यूज करा था, टाइमलाइन में थोड़ा बहुत फ्रेम ड्रॉप आ रहा था। दो घंटे तीस मिनट के हमने फुटेज पे माइनर कट्स लगा के एक्सपोर्ट करा, उसको ट्वेंटी मिनट में इसने एक्सपोर्ट कर दिया था। प्रीमियर प्रो भी चलता है बट वो एम्यूलेटर टाइप में चलता है, एक्स एट्टी सिक्स वाला इसके अंदर इंस्टॉल होकर फिर चलता है। इसमें काफी सारे गेम्स हमने ट्राई करी, गॉड ऑफ वॉर हमने खेली थी, मीडियम सेटिंग पे खेला, twenty five to thirty F P S आ रहा था। स्पाइडरमैन हमने टेन एटी पी पे खेला था, ट्वेंटी से थर्टी एफ पी एस उस पर आ रहा था। दोनों गेम पे हल्के फुल्के फ्रेम ड्रॉप्स थे, बट आप कैजुअल गेमिंग करना चाहो तो आप कर सकते हो। जी टी ए फाइव हमने टू के रेजोल्यूशन में खेला था तो थर्टी एफ पी एस आ रहा था। सेवन ट्वेंटी पी पे जब चलाया तब फिफ्टी टू सिक्सटी एफ उसमें आ रहा था, बट मिनिमम जो एफ पी एस हमने देखा था वो थर्टी टू तक जा रहा था, अगर बहुत सारे अलग अलग चीजें अगर एनवायरनमेंट में तो। अब ऑफकोर्स भाई प्रोसेसर के अंदर जीपीयू, सीपीयू और एक एनपीयू भी लगा रखा है, न्यूरल प्रोसेसिंग यूनिट, जो एआई के लिए यूज होता है। ये कोपायलट प्लस के साथ आता है एंड इसके लिए एक डेडिकेटेड बटन भी दे रखा है। और नॉर्मल हमने विंडोज कोपायलट चला के देखा, इसमें हमने कोड लिखवाया, ईमेल से आप नोट्स बना सकते हो, पीडीएफ समराइज कर सकते हो, मल्टीपल वेबसाइट पे आपको रिसर्च करनी है, इमेजेस जनरेट करनी है। पेंट में भी इवन को क्रिएट के थोड़े से फीचर्स ऐड कर रखे, जैसे आप नॉर्मल ड्रॉ करो, वो एआई से कन्वर्ट हो जाएगा। और लाइव ट्रांसलेट के फीचर है, यूट्यूब वीडियो अगर आप चलाते हो तो ऑटोमेटिक कैप्शंस आ जाते हैं। काफ़ी सारे फीचर्स हैं, कोपायलट काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहते हैं। वेबकैम में भी भाई स्टूडियो इफेक्ट्स होते हैं, अलग अलग चीज़ें आप लगा सकते हो। ये स्टूडियो इफेक्ट्स वाला मेरे को कूल लगा, जैसे अगर आप कुछ देख के पढ़ रहे हो तब भी सामने वाले को आंखें कैमरे में ही दिखेंगी। वीडियो कॉल में मीटिंग में काम आता है।
ये वीडियो Lenovo, Snapdragon और माइक्रोसॉफ्ट के कोलैबोरेशन में हम बना रहे हैं।
देखो अब मैं एकदम ऑनेस्ट बताऊं, ये Snapdragon की तरफ से और Lenovo की तरफ से एक काफ़ी बड़ा स्टेप है, क्योंकि जो परफॉर्मेंस इस पर ऑन पेपर दिख रही है वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल है। एंड जो बैटरी लाइफ है एंड उसको आप जिन एप्लीकेशंस में यूज कर सकते हो उन एप्लीकेशंस में काफ़ी तगड़ा है। बस सारी एप्लीकेशंस में अभी नहीं है, पर जो जो चीज़ें इसके ऊपर चलती हैं उसमें एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा प्यारा रहता है। जो डिस्प्ले है one of the best displays है जो मैंने अभी तक ट्राई करा किसी भी laptop पे। बैटरी भी हमने जब चलाई तो नौ घंटे चल रही थी। ओवरऑल अगर आप एक थिन एंड लाइट laptop लेना चाहते हो अपने डेली यूज़ के लिए, एंड आप चेक कर सकते हो आपकी जो एप्लीकेशंस हैं वो वर्क कर रही हैं कि नहीं कर रही। अगर कर रही हैं तो आप इसको आंख बंद करके ले सकते हो, काफ़ी एक सॉलिड laptop होगा। ऑफ कोर्स भाई कुछ नया ट्राई करा गया है, यानी एक प्रीमियम प्रोडक्ट है, तो इसका प्राइस भी उसके हिसाब से ही है।
एक लाख पचास हज़ार इसका एक्चुअल प्राइस है।
इसमें आपको एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन का ऑप्शन भी मिल जाएगा। और मेरे को पर्सनली काफ़ी एक्साइटिंग लगा, मैं देखने में काफ़ी इंटरेस्टेड रहूंगा भाई ए आर एम वाले प्रोसेसर्स क्या क्या कमाल करते हैं। और इतना था इस वाली वीडियो के लिए, I hope आपको पसंद आई हो। अगर आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर दो, और अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में।